हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel L G R study में। दोस्तों, अगर आप भी maithili का एग्जाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज के इस छोटे से वीडियो में हम maithili के टॉप फिफ्टी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाले हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो आपको maithili का एक कंप्लीट रिवीजन होगा और बहुत सारे maithili का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको यहाँ से बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिलेगा। तो चले दोस्तों, बिना टाइम कमाए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर लीजिए और जो है पूरा शुरू से अंत तक सभी क्वेश्चन को देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप नहीं कीजिएगा। सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को ही सेलेक्ट किया गया है। आज का जो फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछ रही है रामलोचन शरणक रचना अछि, यानी कि रामलोचन शरण जी का कौन सा रचना है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, यानी कि दोस्तों मिथिलाक संस्कृति सीमा। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, जो आपका दो नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि चंद्रभानु सिंह द्वारा रचित अछि, यानी कि चंद्रभानु सिंह जी के द्वारा कौन सा रचा गया है, कौन सा रचना है उनका, ये आपको बताना है। तो दो का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, हाँ आब भेल वर्षा। नेक्स्ट जो यहाँ पर दोस्तों आपका तीन नंबर क्वेश्चन है, तीन नंबर क्वेश्चन के द्वारा दोस्तों यहाँ आपसे पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं क्वेश्चन है तारानंद वियोगिक लिखल अछि, यानी कि कौन सा जो रचना है, कौन सा ऐसा चैप्टर है जो तारानंद नंद वियोगी जी के द्वारा लिखा गया है। तो तीन का जो दोस्तों डी ऑप्शन है सही होगा, यानी दोस्तों माँ चैप्टर। नेक्स्ट हम आगे बढ़ जाते हैं, जो चार नंबर आपका क्वेश्चन है, चार नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि बुद्धिनाथ मिश्र लिखने छथि, बुद्धिनाथ मिश्र जो है कौन से चैप्टर को लिखे हैं। तो चार का जो दोस्तों आपका बी ऑप्शन है सही होगा दोस्तों रौदी अच्छी। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो पाँच नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि हाथ शीर्षक कविताक रचयिता छथि, हाथ शीर्षक कविता के रचयिता कौन है ये आपको बताना है। तो पाँच का जो दोस्तों सही आंसर होगा यहाँ पर आपका ए हो जाएगा, यानी कि देख सकते हैं कि सुकांत सोम, सुकांत सोम आपका बिल्कुल ही सही होगा, पाँच का ए ऑप्शन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जो आपका छः नंबर क्वेश्चन है, छः नंबर क्वेश्चन के द्वारा दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं छः नंबर क्वेश्चन जो है, आ, हाँ यहाँ पर छः नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, पूछ रहे कि पाठ्य पुस्तकक रचना, आपको बोला गया कि पाठ्य पुस्तकक है ना अपन रचना में राम तारानंद वियोगी है ना संबोधित कैलने छथि। अपने पाठ्य पुस्तक के रचना में जो है तारानंद वियोगी जो है वो किसको संबोधित किए हैं ये आपको बताना है। तो छः का जो दोस्तों बी ऑप्शन है आपका बिल्कुल ही सही होगा दोस्तों, माई के, यानी माई को, माई मतलब जानते हैं माता को उसमें जो है संबोधित किए हैं जो तारानंद वियोगी हैं वो आप माँ चैप्टर में। नेक्स्ट यहाँ पर आपका सात नंबर क्वेश्चन है कि बूंदे बूंदे घैल भरे छे है ना, पाती पाती आयल अछि, आयल अछि, पाती पाती आयल अछि। तो ये जो आपको बताना है, तो बूंदे बूंदे घैल भरे छे पांति आयल अछि, ये जो पंक्ति है ये दोस्तों यहाँ पर आपको क्वेश्चन बोला बूंदे बूंदे घैल भरे छे, ये जो लाइन है, पाती मतलब लाइन, पाती मतलब ये जो लाइन है, ये जो वाक्य है, यह वाक्य आयल छत अच्छी मतलब कहाँ से आया है, मतलब किस चैप्टर से इस लाइन को लिया गया है, ये आपको बताना है। तो सात का जो दोस्तों डी ऑप्शन है आपका बिल्कुल ही सही होगा, यानी कि जय जवान जय किसान में में सौ ये जो जय जवान जय किसान का लाइन है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो आठ नंबर क्वेश्चन है, आठ नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि बंधु उपनाम छनी, मतलब बंधु का जो है, बंधु जो है उपनाम जो है किसका है। तो आठ का जो दोस्तों सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी दोस्तों दीनानाथ पाठक। दीनानाथ पाठक को दोस्तों बंधु के नाम से भी जाना जाता है। तो बंधु जो है दीनानाथ पाठक का उपनाम जो है वो बंधु है, याद रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बता दें कि अगर आप लोग जो मैट्रिक के बाद I T I करना चाहते हैं तो आप हमारे I T I वाले मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों आपको I T I प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए बिल्कुल में आपको फ्री में जो है सारा मटेरियल मिलेगा। तो अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो आप लोग सिंपली प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे L G R study I T I, तो वहां से भी दोस्तों आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन है, सुकांत सोमक रचना अच्छी। सुकांत सोम जो है उनका रचना ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, हाथ। नेक्स्ट यहाँ पर आपका दस नंबर क्वेश्चन है, बच्चा केर रचयिता छथि। बच्चा जो चैप्टर है उसके रचयिता कौन है ये आपको बताना है। तो दस का जो डी ऑप्शन है आपका सही होगा, यानी दोस्तों उदय चंद्र झा, जिसको हम लोग विनोद के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है वैद्यनाथ मिश्र यात्रिक रचना अच्छी। वैद्यनाथ मिश्र यात्री जी जो है उनका रचना कौन है, तो ग्यारह का डी ऑप्शन होगा, हाँ आप भेल वर्षा। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका अगला क्वेश्चन है, पूछ रही है कि विद्यापति विद्यापति है ना विरचित अच्छी, विद्यापति के द्वारा कौन सा रचना रचा गया। विरचित मतलब विरचित मतलब उनके द्वारा कौन सा जो है चैप्टर रचा गया है। तो यहाँ पर आपका बारह का जो सही आंसर होगा दोस्तों बी होगा, यानी दोस्तों शिव गीत। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, जो आपका तेरह नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि अशोक लिखने छथि, अशोक जो है वो क्या लिखे हुए हैं ये आपको बताना है। तो तेरह का जो दोस्तों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाबाक आत्मीयता चैप्टर जो है वो अशोक के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट यहाँ पर अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, सिपाही विद्रोह भेला भेला मतलब सिपाही विद्रोह कब हुआ था। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग हिस्ट्री में भी पढ़े होंगे, अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह हुआ था, जिसको अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के नाम से भी हम लोग जानते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो दोस्तों आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि जीवनक लेल सबसँ बेसी आवश्यक अछि। जीवन के लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक क्या चीज़ है? तो पंद्रह का जो दोस्तों सही आंसर होगा वो बी होगा, हवा। आप सभी जानते हैं पानी, भोजन और घर से ज़्यादा महत्वपूर्ण कौन चीज़ है? हवा है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका सोलह नंबर क्वेश्चन है कि चंद्रमुखी रचना छनी, मतलब चंद्रमुखी जो है वो किसका रचना है? तो सोलह का जो दोस्तों सही आंसर होगा यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, यानी कि दोस्तों लिली रे चंद्रमुखी के रचनाकार हैं। नेक्स्ट यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि माँ लिखने छनी, माँ जो है चैप्टर किसके द्वारा लिखा गया है? तो सत्रह का जो दोस्तों सही आंसर होगा सी होगा, तारानंद वियोगी जी के द्वारा माँ चैप्टर लिखा गया है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, अट्ठारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि उदय चंद्र झा विनोदक रचना अच्छी, उदय चंद्र झा विनोद जी का रचना कौन है? तो अठारह का जो बी ऑप्शन है आपका बिल्कुल ही सही होगा दोस्तों, बच्चा। नेक्स्ट यहाँ पर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, जय जवान जय किसानक रचयिता छथि। तो जय जवान जय किसान के रचयिता कौन है? ये क्वेश्चन दोस्तों आप लोग टेस्ट के आधार पर आप लोग इसका आंसर कमेंट में लिखेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है, इसलिए हम आप देखते हैं कि कितने स्टूडेंट इसका आंसर कर पाते हैं। आप उन्नीस का क या फिर ख ग घ क्या आंसर होगा आप लोग जो है कमेंट में लिखेंगे। कमेंट में आप बताएंगे कि उन्नीस का सही आंसर क्या होगा। देखते हैं कितने लोगों का कमेंट आता है। नेक्स्ट हम जाते हैं बीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन है कि पर्यावरण के है ना स्वच्छ रखबाक लेल आवश्यक अछि, पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए क्या चीज़ आवश्यक है? तो बीस का जो आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बी होगा, यानी कि गाछ वृक्ष जो है आवश्यक है। गाछ वृक्ष नहीं रहेगा तो पर्यावरण सुरक्षित या फिर स्वच्छ नहीं रह पाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, उमाकांतक है ना लिखल छनी, उमाकांत जी के द्वारा कौन सा चीज़ लिखा गया, कौन सा चैप्टर लिखा गया, ये आपको बताना है। तो इक्कीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों ये होगा क्रैक। क्रैक एक टेम्पू चालक का कहानी है, आप सभी जानते होंगे, अगर आप बुक पढ़े होंगे तो टेम्पू चालक को ही क्रैक के नाम से इसमें संबोधित किया गया है। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि बाबा का आत्मीयता है ना लिखने छथि, बाबा के आत्मीयता चैप्टर को किसने लिखा? तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, अशोक। नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं, जो आपका तेईस नंबर क्वेश्चन है। दोस्तों आपको बता दें कि केवल यही वीडियो हमने बनाया, बहुत सारा वीडियो जो है मैथिली पर हम बना चुके हैं जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। तो आप लोग हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के देखिए और वहां से आप लोग जो है रिवीजन कीजिए, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब वहां पर आपके लिए रखा हुआ है। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि समय साल रचना थिकनी, समय साल जो चैप्टर है वो किसकी रचना है? तो तेईस का जो सही आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर आपका बी हो जाएगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि चंदा झा की रचना है समय साल। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, जो आपका चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि हाँ आब भेल वर्षा है ना विरचित छनी, मतलब ये चैप्टर किसके द्वारा रचित है? तो चौबीस का जो दोस्तों सही आंसर हो जाएगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा, यानी कि विद्यानाथ झा है ना बीती विदितक विद्यानाथ झा विदित का रचना है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि अनेकता में एकता विशेषता अच्छी, अनेकता में एकता किसका विशेषता होता है? तो पच्चीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों सी होगा, यानी कि भारतक। भारत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशेष बात है कि यहाँ पर अनेकता में एकता है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर क्वेश्चन को ध्यान से आप देखेंगे। पूछा जा रहा है कि बंग भंग आंदोलन भेल भेला, मतलब बंग भंग आंदोलन कब हुआ था? तो छब्बीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों सी होगा, यानी कि उन्नीस सौ सात ईस्वी में। नेक्स्ट यहाँ पर आपका अगला जो क्वेश्चन है सत्ताईस है ना, भरी छिपा भातक रचयिता छथि, भरी छिपा भात के रचयिता कौन है? तो सत्ताईस का जो दोस्तों सही आंसर होगा यहाँ पर आपका ए हो जाएगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि भीरा विभा रानी, विभा रानी जो है भरी छिपा भात का ये जो है लेखक है। इसमें एक बतहिया का कहानी है, आप लोग पढ़े होंगे तो बतहिया जरूर आपको याद होगी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, चंदा झा का रचना छनी, चंदा झा का रचना कौन है? तो अट्ठाईस का जो दोस्तों सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी कि महेंद्र मलंगिया। महेंद्र मलंगिया आपका बिल्कुल ही सॉरी यहाँ पर आपका चंदा झा अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, तो अट्ठाईस का आपका सी ऑप्शन समय साल, समय साल बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट इसके बाद उनतीस नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, पूछ रहे कि एड्सक कालनाग लिखने छथि। एड्सक कालनाग जो चैप्टर है डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, यानी कि चंद्रभानु सिंह के द्वारा। नेक्स्ट तीस नंबर क्वेश्चन है, दीनानाथ पाठक बंधु द्वारा रचित अछि। दीनानाथ पाठक जो हैं, जिनको हम बंधु के नाम से भी जानते हैं, उनके द्वारा कौन सा रचना रचा गया है? तीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों बी होगा, यानी कि कर्मवीर। कर्मवीर आप पढ़े होंगे। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि रौदी अच्छी रचना छनी। रौदी जो चैप्टर का नाम है रौदी अच्छी, ये किसका रचना है ये आपको बताना है। तो इकतीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर आपका ए हो जाएगा, बुद्धिनाथ मिश्रक। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जो आपका बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, बत्तीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि वंदना का रचनाकार है ना छथि, वंदना जो चैप्टर है उसके रचनाकार कौन है? तो बत्तीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर आपका डी, यानी कि विद्यानाथ झा विदित। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, तैंतीस नंबर क्वेश्चन को देखिए। तैंतीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं, एड्सक कालनागक है ना रक्षार्थ आवश्यकता अछि। एड्सक कालनागक रक्षार्थ मतलब एड्स का जो कालनाग है उसके रक, उससे रक्षा के लिए हमें क्या आवश्यकता है, हमें क्या करना चाहिए। तो तैंतीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर आपका बी होगा, यानी कि चरित्रक। चरित्र अगर आपका अच्छा है तो आपको एड्स का कोई प्रॉब्लम आने वाला नहीं है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भाभी भरदुतिया विधान हेक है ना रचयिता छथि। भाभी भरदुतिया विधान जो एक पर्व होता है मिथिला में, आप सभी जानते हैं, उस चैप्टर का रचनाकार कौन है? तो चौंतीस का आपका जो है ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही होगा, काशीकांत मिश्र मधुप। और इसमें भाई बहन का पर्व होता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि पाठ्य पुस्तकक अनुसार मंचप है ना, मंचप दृश्य बनल अछि, मंचप दृश्य बनल अछि, कौन चीज बना हुआ है? तो यहाँ पर दोस्तों पैंतीस का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी कि तीन। नेक्स्ट यहाँ पर आपका छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि दिनेश्वर लाल आनंदक रचना अछि, दिनेश्वर लाल आनंद जी का रचना कौन है? तो छत्तीस का जो दोस्तों यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा वो डी होगा, यानी आप देख सकते हैं कि पर्यावरण। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, सैंतीस नंबर जो आपका क्वेश्चन है, पूछ रहे कि पाठ्य ग्रंथ में ममता है ना करित छली, ममता करित छली कौन जो है आ, करती थी ममता? पाठ्य ग्रंथ में ममता करित छली, ममता क्या करती थी? तो सैंतीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों बी होगा, यानी कि कॉपी जांच, कॉपी जांच जो है करती थी। नेक्स्ट अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि हाथ कविता है ना छनी, हाथ कविता जो है किसके द्वारा लिखा गया है ये आपको बताना है। तो अड़तीस का जो सी ऑप्शन है आपका बिल्कुल ही सही होगा, सुकांत सोमक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, उनचालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि भोजनक रचयिता छथि। तो उनचालीस का जो दोस्तों सही आंसर होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा। दोस्तों देख सकते हैं कि राजमोहन झा, राजमोहन झा का रचना है। उनचालीस के बाद आपका जो चालीस नंबर क्वेश्चन है पूछ रही है, चालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है आपको यहाँ पर जो विद्यानाथ झा विदित रचित अछि, विद्यानाथ झा विदित के द्वारा क्या रचा गया है? तो चालीस का जो डी ऑप्शन है आपका बिल्कुल ही सही होगा, वंदना चैप्टर। नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं, इकतालीस नंबर जो आपका क्वेश्चन है, इकतालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है पूछा जा रहा है कि कर्मवीरक रचनाकार छथि, कर्मवीर चैप्टर जो है उसके रचनाकार कौन है? तो इकतालीस का बी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, दीनानाथ पाठक, जिसको बंधु के नाम से भी हम लोग जानते हैं। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि काशीकांत मिश्र मधुपक द्वारा रचित अछि। तो बयालीस का दोस्तों सही आंसर होगा सी, यानी कि भावी भरदुतिया विधान है, ये काशीकांत मिश्र जी के द्वारा रचा गया है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन को यहाँ पर हम देखते हैं, तैंतालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि पाठ्यक्रमक है ना विगतिक रचने छथि, सॉरी पाठ्यक्रमक शिवगीत रचने छथि, शिवगीत कौन रचे हैं? सिंपल क्वेश्चन है, शिवगीत किसकी रचना है? इसका भी आंसर आप लोग जो है कमेंट के माध्यम से हमें देंगे। देखते हैं कितने स्टूडेंट का यहाँ पर आंसर आ पाता है। ए ऑप्शन आपका विद्यापति, बी ऑप्शन चंदा झा है, सी ऑप्शन है चंद्रभानु सिंह और डी ऑप्शन है बुद्धिनाथ मिश्र। तो सिंपल क्वेश्चन है, इसीलिए हम आप लोग के ऊपर टेस्ट के तौर पर छोड़ते हैं, आप लोग इसका आंसर करेंगे। चौवालीस नंबर क्वेश्चन की क्रैकक रचनाकार छथि, क्रैक चैप्टर के रचनाकार कौन है? तो चौवालीस का डी ऑप्शन आपका सही होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि उमाकांत। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि अपन देश स्वतंत्र भेला, तो कब स्वतंत्र हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। तो पैंतालीस का सही आंसर बी हो जाएगा, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि करमवीर रचना है ना, करमवीर रचना लेल गेल अछि, मतलब करमवीर रचना जो है कहाँ से लिया गया है? तो छियालीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों सी हो जाएगा, यानी कि चाणक्य सौ। कहाँ से दोस्तों? चाणक्य सौ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है आपसे पूछ रहे कि विद्यापति छलाह, विद्यापति छलाह वो क्या थे, कहाँ से थे? तो सैंतालीस का जो ए ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा बिस्फी। बिस्फी आप याद रखिएगा मधुबनी जिला का एक गांव है बिस्फी, जिस गांव में विद्यापति जी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर आपका अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि मरीचिका पोथी छनी, मरीचिका पोथी जो है वो क्या है? तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल इसे लीली रे का, किसका दोस्तों? लीली रे का मरीचिका पोथी है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो उनचास नंबर क्वेश्चन है आपका, उनचास नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है, सिंपली आप देख पाएंगे कि मैथिली ओ संताली, संताली पुस्तक थिकनी, मैथिली ओ संताली पुस्तक थिकनी, मतलब किसका ये पुस्तक है, मैथिली ओ संताली। तो उनचास का जो सही आंसर होगा दोस्तों बी हो जाएगा, यानी कि विद्यानाथ झा विदितक, विद्यानाथ झा विदित का ये पुस्तक है। नेक्स्ट पचास नंबर क्वेश्चन है कि एकटा तेसर संग्रह छनी, एकटा तेसर संग्रह छनी, तो पचास का जो दोस्तों सही आंसर होगा वो सी हो जाएगा, यानी कि राम राजमोहन झा का ये रचना है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन लिखा आ रहा है तो उसको दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और एल जी आर स्टडी देखते रहिए।